MIS interview cracker के एक नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत। और आज के वीडियो में आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा excel के कुछ चुनिंदा और बेहतरीन प्रॉब्लम और उसका सॉल्यूशन। तो आगे के वीडियो में आप लोगों के सामने excel के इंटरव्यू क्वेश्चन और सॉल्यूशन ये रहा आपके सामने। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ ब्रह्मांड। <laughs> तो इंटरव्यू क्रैकर का पहला प्रॉब्लम आपके सामने ये रहा और दिखने में बहुत ही आसान लग रहा होगा, लेकिन ये आसान है या नहीं ये तो सॉल्यूशन करते टाइम समझ में आए। Using nested formula for grace marking, मतलब कहना चाह रहे हैं इसमें कि at grace mark 1 if the marks obtained is in range B26 से D27। यहां पे कुछ कंडीशन दिए गए हैं जिसका रेंज यहां बताया गया है। इस कंडीशन के बीच का कोई वैल्यू है तो उसमें एक मार्क्स उसको ग्रेस दे दिया जाए, उनकी हालत गंभीर है। अदरवाइज जैसे था final marks remain same as obtained marks, जैसा मार्क्स है वैसा ही दिखा। दिखने में प्रॉब्लम बहुत ही आसान है, आपको सॉल्यूशन का भी हेल्प दिया गया है यूजिंग नेस्टेड फॉर्मूला, लेकिन ये बताया नहीं गया है कि नेस्टेड क्या फॉर्मूला, मतलब फॉर्मूला को नेस्टेड तो करना होगा, लेकिन कौन से फॉर्मूला को, ये यहां पे आपको दिमाग लगाने की जरूरत। कंडीशन है दैट मींस इफ तो है ही, इसमें कोई दो राय नहीं है, इक्वल टू इफ। आपको यह भी बोला गया है कि फंक्शन नेस्टेड होगा, मतलब हिंट तो दिया गया है। तो इफ के साथ आपको क्या लगता है कि लॉजिकल टेस्ट में हमें क्या लॉजिक टेस्ट करना चाहिए? यहां पे इफ के साथ अगर हम लोग इस कंडीशन के रेंज को काउंट कर ले तो हमारा काम शायद हो सकता है। तो मुझे लगता है इफ के साथ काउंट इफ। क्या आप भी ऐसा ही सोच रहे थे? हाँ या ना, कमेंट बॉक्स तुरंत के तुरंत। इफ काउंट इफ और काउंट इफ में मैंने पास किया ये रेंज, कॉमा क्राइटेरिया, क्राइटेरिया में मेरा कौन सा होगा, कंडीशन में होगा मेरा ये ऊपर वाला सेल सी फोर्टीन। ये कंडीशन वाला कहानी खत्म, ब्रैकेट बंद और कॉमा अब वैल्यू इफ ट्रू। आपने क्या किया, काउंट कर लिया उस रेंज की वैल्यू और कंपेयर कैसे कर रहे हैं इस सी फोर्टीन से, और अगर इस रेंज में वो वैल्यू है तो क्या करें, ये जो सी फोर्टीन है इसमें प्लस वन एक ऐड हो जाए, नहीं तो जैसे है वो सी फोर्टीन एज इट इज छोड़ दिया जाए। बहुत ही सिंपल सा इसका सॉल्यूशन भी था, जैसे क्वेश्चन की फ्रेमिंग थी वैसे इसका सॉल्यूशन भी था, लेकिन तुरंत माइंड स्ट्राइक करे रन टाइम पे इंटरव्यू देते टाइम ये जरूरी नहीं है। हर बार कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन ही पूछा जाए ये भी जरूरी नहीं है। इंटरव्यू क्वेश्चन को देख के आपको समझ आ रहा होगा, बहुत ही आसान सा प्रॉब्लम पूछा गया था, लेकिन सब लोग इसका आंसर कर पाएंगे या नहीं ये तो उनकी प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। अब इसी प्रॉब्लम को देखिए एक बार, बहुत ही सिंपल सा प्रॉब्लम रखने की कोशिश की गई है। Determine unit price, total cost दिया गया है, क्वांटिटी दिया गया है, तो आपको यूनिट प्राइस बताना है। दिखने में बहुत सिंपल सवाल है, लेकिन सॉल्यूशन करने के लिए बैठेंगे तो आप में से कई सारे लोग गलती कर बैठेंगे या नहीं, ये मैं सॉल्यूशन कर रहा हूं, आपको खुद ब खुद अंदाजा लग जाएगा कि मैं गलती कर बैठता या नहीं। इक्वल टू कंडीशन की बात, इफ की बात। इफ पास करने के साथ साथ मेरा माइंड तो स्ट्राइक कर चुका है कि मैं यहां पे क्या लगाऊं, आपका भी कर जाना चाहिए था, किया क्या नहीं।
कर जाना चाहिए। यहां पे मेरा माइंड पहले से ही कह रहा है इज एरर लगा दूं, क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं यहां पे मैं इक्वल टू इस वैल्यू को डिवाइड अगर करूंगा इससे तो यहां डिवीजन एरर आएगा, इसलिए मैं यहां पे पहले ही क्या लगा देना उचित समझ रहा हूं। यहां पे इफ के साथ इज एरर मैं पहले ही चेक कर लूंगा और अब करूंगा डिवाइड, इसको डिवाइड कर दिया इससे, ठीक है। यूनिट प्राइस ही तो निकालना है, तो इफ इज एरर के साथ, क्योंकि मैं जानता हूं यहां पे एरर आने वाला है और ये बात यदि सही है तो मैं यहां पे लिख देता हूं, चलो कुछ भी यहां पे डिस्प्ले में डाल देता हूं, ऑन द वे लिख देता हूं, और अदरवाइज नहीं तो अगेन वही काम सी ग्यारह डिवाइडेड बाय डी ग्यारह। क्या आप भी ऐसे ही सॉल्यूशन करते इसका? क्योंकि आपको इंडिविजुअल यूनिट प्राइस निकालना था, ऐसे 490 इंटू 4 करके देखिए कितना बनेगा, इक्वल टू 490 इंटू 4 कितना हुआ, वही आना चाहिए जो आपका अमाउंट था, यही तो निकालने के लिए बोला गया था। ठीक है, आपको बात समझ में आ रही होगी, इस बात का मैं उम्मीद करता हूं। और सॉल्यूशन आपने देखा, बहुत ही प्रॉब्लम बेसिक रखा गया है, लेकिन सॉल्यूशन करने के लिए आपको दिमाग लगाने की जरूरत है, ये इस प्रॉब्लम और सॉल्यूशन से प्रूव हो जाता है। और अब रुक करते हैं पिवट टेबल रिपोर्ट के क्वेश्चन की तरफ। यहां पे दो क्वेश्चन दिया गया है एक छोटे से डेटा सेट के बेस पे। Prepare a report where we can see count of resources for each department and each grade, और दूसरा रिपोर्ट तैयार करना है total compensation for each department for each grade of employees. बहुत ही छोटा सा डेटा सेट, आउटपुट का प्रीव्यू यहां पे दिया गया है। इस टाइप का रिपोर्ट दोनों चाहिए होगा और आप लोग यहां पे ऑल्ट एन वी टी प्रेस करते हुए यहीं के यहीं इसके बगल में रिपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहे होंगे। हम लोग यहाँ पे ले लेता हूं इसके बगल में ओके बटन प्रेस, और अब यहाँ पे आउटपुट के तौर पे डिपार्टमेंट को रखूंगा रो में, जिससे कि ऐसे दिखने लगे, और यहाँ पे ये ग्रेड है इसको रख दूंगा मैं कॉलम में, ये ऐसे दिखने लगे ए बी सी डी, और उसके बाद ये वैल्यू में तो अगेन उठा के ग्रेड चूंकि टेक्स्ट है उसको वैल्यू में रखेंगे तो बन जाएगा वो काउंट। ये आउटपुट आपके सामने, जैसा सवाल पूछा गया था बहुत ही बेसिक लेवल का ये पिवट टेबल का क्वेश्चन रखा गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी करना चाहूंगा, इसको ही कॉपी कर लेता हूं, यहीं रख देता हूं। और इस बार क्या कहने की कोशिश की गई है, डिपार्टमेंट को वैसे रहने देता हूं, ग्रेड को भी वैसे रहने देता हूं, और इसको हटा दिया जाए और यहां पे सिंपल सैलरी उठा के रख दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, सेम आउटपुट। बहुत ही सिंपल सा पिवट टेबल भी पूछा गया था, मतलब एक बात समझ में आपको आ रहा हो। हर एक बार इंटरव्यू देने के लिए जाएं, मैंने कई सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस आपको कराए हैं, बहुत सारे, जिसमें कई बार आपको बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस भी लगते होंगे, बट कई क्वेश्चन सेट आपको बहुत आसान लगते होंगे। इसका मतलब यह हुआ कि इंटरव्यू में हर एक बार वो कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन पूछ के ही आपको ना रखने की प्लानिंग करे, ये कोई जरूरी थोड़ी है। उसको तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है या नहीं ये जान सकता है ऐसे सवाल पूछ के भी। पिवोट टेबल जिसने कभी छुआ होगा तो ही तो पिवोट टेबल का क्वेश्चन कर पाएगा, जिसने कभी इफ, कभी काउंट इफ, कभी सम इफ यूज किया होगा तभी वो कर सकता है इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। अदरवाइज बेसिक प्रॉब्लम में भी फंसोगे, ये आप खुद जानते हैं। इसलिए इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में बने रहने, खुद को सर्वाइव करने के लिए और लाइफ में स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते रहने के लिए खुद को ही अपडेट करके रखना जरूरी है। लर्निंग कभी छोड़ना नहीं है।
और जो भी आप काम कर रहे हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, वहां पे बहुत सीमित दायरे में काम होता है, बहुत ही कम चीजों का यूज होता है। इसका मतलब ये नहीं कि जो बहुत सारी चीजें आपने सीख ली है वो आपके काम नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। हमारी मुलाकात होगी अब नेक्स्ट वीडियो में कुछ ना कुछ बेहतर कंटेंट के साथ, और आज की वीडियो का साइनिंग ऑफ यहीं पे लेता हूं इस एंडिंग नोट के साथ। आप जीतते ही रहे जिंदगी में, ये ना तो पॉसिबल है और ना ही आप इसके लिए बाध्य हैं। लेकिन हाँ, आप अपना हर दिन सर्वश्रेष्ठ करने का प्रयास करने के लिए तो जरूर बाध्य हैं। इसलिए यदि प्रयास करना नहीं छोड़ा तो भले ही आज मंजिल बहुत दूर दिख रही है, लेकिन दूर कुछ दिनों में रहने वाली नहीं है। खुद ब खुद, खुद ब खुद वो नजदीक दिखते जाएगा। ये बिल्कुल सच है। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।